तो आज दोस्तो धुटो थोड़ा नहीं है दोस्तो इस टूडियो में पर कोशिश है दोस्तो कि अगर पावर इस बैग तो कोशिश करेंगे दो घंटे स्क्लास को की जा गया चली आई सब करते हैं तो हम यहां पहे थे यहां सी वूट हैपंस्ट टेसिं डेट! लयकुर्ष दोस्तो ह데 करते हैँ में लाश्ट में टेस्स के साथ क्या होता है? जोस्तो हम बत कर रहे थे हार्ड़ के दा सलका मील काउंस्ट मींट कर चुश का मीठी को वीप ऎकिन कर्मों का हिसाब चुकाना पड़ेगा इस्वरेक निर्दई आत्मा है दोस्तों जो हमारे साथ खेलता है देट सौट यू नोग फिलोसोफी अफ हाड़ी सेज और राइट आंसर गाइज एलेक की हर्त्या के अपरात में दोस्तों लटका दिया जाता है किसको टेस्ट को परसे कि अपरेक इसको कि gauche को हम सब जानते हैं है वास्टों में एलेक ही वह बंदा है जो उसका रेप करता है और साथी कर लेता है तभी दहीं कर लेती है मजबूरी मुस्के और तब यह एंजेल क्रेर वापिस आ जाता है Zusन्सा कंफूज हो जाती है टेस्स और दोस्तो वहां स्थोड़ी बहुत होती है एंजे क्लेयर लोड के जाता होता है दोस्तो और मार डालती है कौन इस किसको एलेक को एलेक डी और वर्विलेस काईच है आपसे नमबर थरी वो इस दर राइवल अफ हेंचर्ड इन दे मेर अफ केस्टर बीज दोस्तो मेर अफ केस्टर बीज नॉवल में दोस्तो हेंचर्ड का कॉम्पटीटर कौन है गाईज है आपसे ने डोनाल्ड फॉर्फरे सूसन एलेक्ट क्लिब आए तो दोस्तो हम सभी जानते हैं हेंचर्ड का राइवल है कौन दोस्तो जो उसके पूरे बीजिनेस पे धिरे-धिरे फो आए इन विच यह टॉमस हार्डी अनॉंस थी बुड नोट राइट फिक्शन अगें दोस्तो बड़ी मज़दार कहानी दोस्तो एक रियल में बड़ा इंट्रेस्टिंग कोश्चन है किस वर्स हार्डी ने दोस्तो अनॉंस किया कि अब वो दोबारा नॉवल्स नहीं ल देखेंगा आप से ने 1940, 1928, 1912, 1896 कैशन दोस्तो यह वो टाइम था जब खुद हार्डी बहुत परिशान थे दोस्तो और वो कोई भी उनके नॉवल को दोस्तो प्रिंट नहीं कर रहा था तो देखाएट वाज एटीन नाइटीस दोस्तो कई पबलीसेंस ने रिजेक्ट कर दिया था 1896 दोस्तो इस कांट्री इस जपिक्टेड दोस्तो आप साधी दोस्तो किस कॉंटी में हार्डी के नॉवल्स लोकेटे जोते हैं हमने इसको पहले भी किया है Essex, Vasex, Sussex, Surrey और हम सबी जानते हैं दोस्तों The right answer is Vasex उनका वो इमेजिनरी सहर है जहां पर उनके नॉबल्स लोकेट जो हते हैं Question number 6 दोस्तो Who is Jude Falle's? Cousin in Jude the Obscure दोस्तों याद करें दोस्तों Jude Falle की Cousin कौन है? Jude the Obscure में दोस्तों Mary Chant, Tess, Derby Filt, Aravaila, Shoe, Brighthead पहले भी दोस्तों यह मैंने आपको पढ़ाया हुआ है Yes, I And the right answer is Guys की Jude Falle दोस्तों जिसके कज़ेस उसका पूरा पतन होता है दोस्तों And the right answer is Shoe, Brighthead Let's go Question number 7 Which novel of Thomas Hardy first again notice दोस्तों Thomas Hardy का दोस्तों वो कौन सा नॉबल है जिससे वो थोड़ा पापुलर हुए Vestiges of and old flame far from the madding crowd under the green wood tree a pair of blue eyes guys आई प्यार करती दोस्तों Surgeon Troy याद करिये दोस्तों जो उनको खूब लपेटता है और धोखा देता है और बैत सीवा एवर्डीन और दोस्तों Gabriel Oak जो सेफ़ड होता है सुदर राइट आंसर क्याई वीप बॉम में इसको question number i who conferred the order of merit on Thomas Hardy दोस्तों Thomas Hardy को order of merit कावार्ड किस ने दिया था आपसे ने Victoria Edward 7th, George 5th, Edward 8th दोस्तों दोस्तों यह भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है point पूरा पढ़ाया है Edward नहीं दोस्तों जार्ज पंचम ने दोस्तों किस ने जार्ज पंचम ने order merit कावार्ड दिया किसको हमारे हार्डी साथ को question number 9th, which poem of Thomas Hardy deals with Napoleonic Wars का इचहां हाई हार्डी की दोस्तों कौन सी poem है जो Napoleon Wars से जोड़ी है आपसे ने पढ़ाया हुए दोस्तों दे ग्रेव बाई दे हैंड पोस्ट अचेंज्ड मैं दे डाइनस्ट इंटल अड्रेगन उसको आई आई शुरू करते हैं दोस्तों तो टॉमस हार्डी दोस्तों मैंने आपको पताया था उन्होंने एक दोस्तों उनका एपिक ड्रामा कहलाता है जो नेपोलियन के साथ जो युद्ध हुए दोस्तों यूरोप में कैसे उसका उदे हुआ और कैसे वोटरलू में उसका पतन हुआ गाईज यह तीन भाग में है दोस्तों इसे तीन पार्ट्स में लिखा गया है और राइट आंसे इस कॉल्ड एपिक दो है ही इसे एपिक ड्रामा गाईज है और बहुत फेमस हुआ गाईज बाद में इसका फिल्मांकन भी किया गया is आईज दस्वाग इन दए मेर अप केश्टर बिज माईकल हेंचरड सेल्थ वाइप एंड डाटर फॉर हाव मच गैज हैं बहुत मज़ेदार कहाने दोस्तों आईए दिखते है दोस्तों दए मेर अफ केश्टर बिज जो नौवल है गैज उसमें हेंचरड अपनी बीबी क और अपनी बेटी को कितने में बेचता है गाई निलामी में आपसे ने 5 पाउंड फाइफ गिनीज 10 पाउंड 10 गिनीज इसको आई चुरू करते हैं इस तो हम सभी जानते दुस्तो कि माइकल हेंचर्ट उस्तो नसे में धुत हो करके अपनी बेटी और अपनी वाइफ को बेच देता दोस्तो जेस्टिन 5 किनीज दोस्तो सिर्फ 5 किनीज में हां इसको आगे वाश्ट नमबर 11 वोट वज हार्डी जफादर प्रोफेशन हार्डी के दुस्तो पिता का प्रोफेशन क्या था ख्लरगी में फॉर्बर सॉलिसिटर इस्टोन मैसन दोस्तो हम सभी जानते हैं हार्डी के पिताबी दोस्तो एक बिल्डर एक रजिस्टर मैसन थे दोस्तो पत्थरों पे कारिगरी और दोस्तो बिल्डिंग मटेरियल इत्याद से जोड़े थे तो दा राइट आंसर इस इसक गजोड़े राइब कर लुट लोट वॉट वस्त टाइटल आफ वरटी पर्श्ट व ल्यूम आप फ्ट्री पोब्लिश्ट नीटे-इन गुट रस धो पहले वल्यूम आप पे टरी जो पहला पोड्री का उनका वालियूम आया उसका टाइटिल क्या था एसिक्स पोइम्स म दूस्तों हम सब जानते हैं बाद में एक ही करितों के आई इसकाल वेशेक्स पॉइंट सांस को वैसे नमबर 13 इन जूट अप्सक्योर वोट इजूट सरनेम दोस्तों अभी आपने देखा भी है दोस्तों जूट अभी आप्सक्योर नावल में जूट का सरनेम क्या है क्रॉले, फॉले, हॉले, सॉले इसको अभी अभी आपने उपर पढ़ा था तो आप गिदम क्लियर ही हो इसको वैसे नमबर 14 आई क्या एलेक दोस्तो जो रेट कर देता है रास्ते में किसका बैचारी टेस्ट का उससे जो बच्चा अबैद बच्चा पैदा होता है दोस्तो उसका नाम टेस्ट क्या रखती है मैंने आपको पढ़ाया हुआ है दोस्तो आप जैसा आप जानते हो मर भी जाता है बीमार होता है निमोनिया बोखार इत्यादी होता है अदोस्तो का कुआ है एक पीडा होती है बिना साधी के दोस्तो मदर बनना इसलिए उसका नाम भी लिखती है क्या सौरो बीप बाउंबे इस राइट आंसर वससे नमबर 15 दोस्तो दर रिटर्न आफ नेट्यू विगिंस भी दोस्तो यह भी पढ़ाया है तो रिटर्न आप दे नेट्यू कहां से सुरू होता है दोस्तो इसकी कहानी हैलोवीन से गाई फॉक्स नाइट्स क्रिस्मस से हो निव एर से हो आई इसको देखने चली गईज यस और रिटर Thomas Hardy's Life and Career are Obliquely Depicted in which novel? दोस्तों कह रहे हैं दोस्तों कि किस novel में ध्यां सुनेगी दोस्तों किस novel में Thomas Hardy कि दोस्तों केरियर को और उनके जीवन को इंडारेक्ट तरीके से मतलब थोड़ा आटोबाइग्राफिकल दिखाया गया है दे रिटर्न अप दे नेटिव जूट द ऑफस्कूर टेस अप द ओर्वर विल्स मेर अफ कैश्ट अबरिज से इसको आई और दो वही करेक्टर है जूट फॉले का दोस्तो जूट फॉले का करेक्टर है दोस्तो जूट द ऑफस्कूर उसी में दोस्तो उनको मैसन के रूप में भी दिखाया गया है और कजिन का दोस्तो जो उनसे ट्रेक्शन था बाद में साधी नहीं हो पाई दोस्तो वो भी दिखा गया गया जुट द अपस्क्यो इसको वासे नमब सेवेंटी दूस्तों दॉट फॉलोविंग यह लाइन दूस्तों कहां से हैं इस फॉलोविंग लाइन साथ टेकन फ्रॉम दे लेंड सार्प फीचर सिम टु भी दर सेंचुरी काप साउट लेंड दूस्तों ऐसा लग रहा है दूस्तों दूस्तों आपने पढ़ी भी होगी सायद दूस्तों वाइज दूमधार पोएम है इस आफ रहा है अबाउट विच नॉबिल हिज अफ इज ओन हाडी रिमार्ट अव वर बिट्मिन फ्लेस और इस्पिरिट दूस्तों गेस करिया आपने कहानी सब की पढ़ी हुई है सब पढ़ाय हुए दूस्तों आप बदा दें हाँ सर आपने नहीं पढ़ाया चारों पढ़ाया दूस्तों नाम से ही पढ़ागेस करिये दोस्तों जारागेस करिये हुए दूस्तों उत्तर वही है जुद्ध अप्सक्योर दूस्तों वो इस्पिरिच्वली लब करना चाहता है और उसे फीजिकली प्यार पसंद होता है गाईज तो सीफर चैनल इस दराइक आंसर पैसे नमबर 19 नॉबल स्फिर्ण नॉबल दूस्तों हार्डी का कौन सा नॉबल दूस्तों का पहला सीरियल नॉबल था सीरियल में तब जो तमाम मेग जिन्स में थोड़ा थोड़ा पब्लिस हुआ आपसे ने ए पैर अप ब्लू आइज दे ट्रंपेट मेजर दे वुद्ध लेंडर्स फ कुछ नाम कमाया और अप पैर अप ब्लू आइज को ही दूस्तों सीरियल में पब्लिस किया गया था एफ वर अमेरिका इस दे राइट आंसर पसे नॉबर च्वेंटी गईज दूसको आइम आस्ट तो राइट मैनी रैमनिसेंसेंस अफ अफ फेमस नॉबलिस्ट अबाउट सॉमसेट मॉम जो राइटर थे दूस्तों उन्होंने यह किसके बारे में लिखा है क्या आइम आश्ट तो राइट मैरेमनिसेंसेंस अफ फेमस नॉबलिस्ट आई डोनल प्रेटर, विलियम मैक्विश ठाकरे, टॉमस अर्डी, चार्स डिकेंस आप समझी सकते हैं, भी आटेकिंग हारी, तो हारी इस राइट आइटर आइटर वाज़ इन इस प्रोफेशन एज राइटर, विच बुक वाज़ गाई दूस्तों, गेस करिए, पुरा डेट सहीद, अठारा सो बहतर में दूस्तों, एक बीक या दो पहले, टॉमस हारडी के 32 वर्थडे के, उनकी एक बुक दोस्तों पब्रीश हुई थी, जिससे पता चल गया था, कि वो किस प्रोफेशन में आने वाले हैं, वो बुक कौन सी थी, डेस्परेट रेमेडिज अंडर दे ग्रीन बुट ट्री, दे ट्रॉम्पेट मेजर जिट द ऑप्स क्यों गाईज, डिसको, आई सुरकर, जुस्तों, पताई चुका हूँ, यह बुक है दुस्तों, अंडर दे ग्रीन बुट ट्री, दुस्तों, बीफ बॉम्बे हो, पढ़ जो निरासावादी नहीं है दुस्तों, जुट द ऑप्स क्यों, दे रिटर्न अफ द नेटिव, अप पेर अफ ब्लु आईज, टेस्ट अफ द ऑवर बेलेस, गाईज है, पढ़ाया हुए है, लेसको, इस तो लाश्ट में प्यार रिश्टोर हो जाता है, सब लोग बच जा दोस्तों सिर्फ मानसी खानी होती है और वह है दोस्तों, अप पेर आफ द ब्लु आईज, जाई, एस, एक है, लेसको, अंडर द ग्रीन बुट ट्री इस नॉवल भाईज, अंडर द ग्रीन बुट ट्री दोस्तों, किसके आई, आफ से ने, टॉमस आड़ी, चार्स डिकंस, चार्स रीज जॉर्ज एलियट डिस गो और सही उत्तरे दोस्तों हम सब जानते हैं यह नॉबल है किसका टॉमस हारडी का गाईज है डिस गो बास्टर नमबर 24 टॉमस हारडी जॉबल अंडर दे ग्रीन वुड ट्री इस दॉमस हारडी जॉबल अन्डर फॉपड बेलो इस गो अंडर दे ग्रीट ग्रीन वुड ट्री का दॉस्तों एक और नॉबल है का एक और सर्नेम है वो क्या है दॉस्तोu दे बुड्लेंडर दे मेल स्टॉक कोयर दे डाइनस्ट लाइफ लीटिल आईरनी जुए पढ़ाया हुए दोस्तों यह है दा मेल स्टॉक का आयर है इसको वैसे नमबर 25 दाइनेट्स इस टॉमस हार्डी दोस्तों क्या मैंने पढ़ाया हुए दोस्तों इसको तीनों पार्ट पढ़ाये हैं आपके तो आप समझी गए होंगे जो दोस्तों की रचना है डाइनिस्ट्स यह दोस्तों क्या है यह एक नॉवल है आटोबायोग्राफी लिरिक या वर्स ड्रामा हुए इसको आई दोस्तों जैसे मैं पहले ही बता चुका हूँ यह एक एपिक ड्रामा है गये जिसके तीन पार्ट्स है दोस्तों इस बेस्ट आन नेपोलिया अब बहुत ही सक्सेश बोलता दोस्तों उस समय और आज भी वर्स ड्रामा इसको वर्स नमर 26 बैद सीवा इस दे हिरोईन आफ गाईज अभी मैं आपको दो मेंट पहले बताया था थोड़े देर पहले बैद सीवा हाडी के किस नॉवल की हिरोईन है दोस्तों आप सेने प्यार का ठ्रेंगल एक हिरोईन तीन हिरोज बोल्ड बुट सर्जेंट ट्रॉय और साथ ही साथ दोस्तों कौन होता है क्या बलते हैं आपका इस गेब्रियल ओक तो राइट आंसर इस फार फ्रॉम दे बैडिंग क्राउट इसको पैसे नमर 27 दे नीम आफ दे प्रोटगोनि इसके दोस्तों खलायकों की स्रेडी में किसे लिख सकते दोस्तों जो एक्टर का थीक उल्टा हो नियूसर क्लेम याउब मगराइट एलेक्ट डी और्मविलस और माइकल हैंचर गाईश है आई जानते हैं दोस्तों मेर आफ केश्टर बिस की पूरी कहानी माइकल हैंचर के आसपास घूमती है तो ही सुड़ भी यह एस डी फो देनमार्क इस दराइट आइट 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 अग पूर्जेंस अफ दे ट्वें दोस्तों बहुत ही मज़ेदार यह क पनाट साож ॒ड बटल अडिद statewide ट्योंत आइट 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 दोस्तों मित आइट आ इस इस तोट्यव है तो dabei good race pursue no 28 hit to discover a bill in a new friend is to the most people only an additional experience कि नया फ्रेंड बनाते समय एक दुस्मनी मोल लेना दुस्तों यह क्या है इसे जनरली यह ऐसा ही है कि नया फ्रेंड बनाना दुस्मनी मोल लेना है रिस्क मोल लेना है पर कुछ लोग इसे नया अनुभों कहते हैं दुस्तों यह कर यह लाइने उनके किस उपन्यास से दुस् प्रिप्रामेड आपर दूर आपने तממदी और अपर यूजोद डवปस को टो जो लगिता है याइज दिस प्रेट रिमेडिश एफ आमेडिका इस राइट आंसर बासर नमबर अधी तो उनकी एक लाइन एक बार देखेंगे दोस्तो यस पोएम है देखेंगे आपको थोड़ा लिंट दे दिया है बिट आल बीटिफुल फिंग्स अफ द अर्थ वीकम मोर डियर ऐस दे क्लूट परसूट बट बिट सम नेचर अटर अल्यूशन इस दर वन स्पेशल इवेंट विल बिच मेक पासिंग लब पर्मिनेंट फॉरेवर दुस्तो कर रहा क्या कि दुनिया की और चीजे और भी प्यारी हो जाती है ऐस दे क्लूट परसूट जब आदमें उनका पीछा करता है मतलब ढूरता है कि एक ही घटना से उनकी पूरी जिंदगी खत्म हो जाती दोस्तों यह किसमें कहा गया है डिस्परेट रिमेडी आप पेर अफ व्लु आइज जुड अप्सक्योर दोस्तों और वाप एक आपसन निए दोस्तों टू आनट टार इस जो इस नौबल ही है दोस्तों मुझे लगा पोएम है इस नौबल ही है दोस्तो यह भी लाइने लिगे ही किस से desperate remedies से दोस्तो desperate remedies A for America is the right answer question number X दोस्तो S दोस्तो यह बारा देखेंगे alien they seem to be दोस्तो कर रहा है ऐसा रहा है alien they seem to be no mortal eye could see the intimate welding of their a later history दोस्तो कर रहा क्या ऐसा लग रहा था दोस्तो जैसे कि वो दूसरे ग्रह पे के प्राडी हो दोस्तो कोई भी जिन्दा व्यक्ति उनके बाद के इतिहास को नहीं जानता कि उसके बाद क्या हुआ दोस्तो अब सेने the photograph या hardy के किस poem से है दोस्तो इस बार poems का collection है दो फोटोग्राफ के दोस्तो जिसमें दूबने को दिखाया गया है the convergence of the twin इसको आए next दोस्तो करा क्या war annals will cloud into night before their story दोस्तो इससे पहले कि उनकी कहानी उनकी घटना का दोस्तो मौत हो उसके पहले wars annals will cloud into night दोस्तो करा क्या कि युद्धों का जो record है वो भी उनके सामने कम पड़ेगा या बहुत बड़ी घटना है दोस्तो मतब इतिहास में बहुत बड़ी घटना है युद्धों से भी बड़ी यह दोस्तो उन्होंने किस poem से दोस्तो लिया है yes the photograph the breaking of the nations the going the ghost of the past क्या बता हूं दूस्तों आज फिर से वही गिलती हो गई है अग्या दस्तों उन्होंने लिया है अग्या ब्रेकिंग अफ दे नेशन इस बीप बॉंब इस राइट आंसर लो वस्ते नमबर कि यहां से सुधार हुआ है कुछ आए अगे यह कहां से लाजने लिए लिए दूस्तों देखते हैं आल देट ब्लुत मीन्स इसन बीस आई डूंड़ वाट देट ब्लुत मीन्स है भी आटम वर्क बॉप वर हिम एंड इस हैंड जूसको करा है सब कुछ चीजे इसको दूस्तों हटाएंगे इस समझ में भी आ रहा है कोश्ते हैं अगर आपके पास नैतिक वज़ा है तो भी अनैतिक मत करिए हाड़ी ही दोस्तो ऐसा कहा सकते क्या कि अगर आपके पास एक अनैतिक कारे को नैतिक तरक दे कर भी मत करिए दोस्तों कहां गया है अब देख नेटियों मेर फिस्ट अप्सको गाई रसको जैस को तो अने कहनी दुस्तों जुट फाले की जूट अप्सको आपके ज्ट वॉट लट आपके गाई ये आ गया देखी मने ब्रदा था ना His philosophy of Emanent Will देखिये What of the Emanent Will and it designs तो Emanent Will क्या है कैसे प्लान करती है It works क्या जबरिस्ती दिया है It works unconsciously as here to for eternal artistry in the circumstances the above lines are taken दोस्तों करें क्या आपको ध्यार नहीं है पर Emanent Will अपना काम कर रही दोस्तों और जब तक चीजों को खतम ना कर ले दोस्तों The Dynas Part 1 A pair of blue eyes Jude the upskur 2 on a tower गैस है अब दोस्तों Emanent Will की philosophy है तो किसी novel में तो घुसाया नहीं होगा दोस्तों यह chorus बोलते हैं दोस्तों किसके Dynas Part 1 के यहां से हमको पुरा I mean पूरा का पूरा पता जलता है कि Hardy का philosophy novels को या pledge को लेकर क्या था दोस्तों आए देखते हैं Yes My argument is that war makes rattling good history but peace is poor reading दोस्तों कर रहा क्या मेरा कथन है कि युद्ध दोस्तों जब रही जस्त लाइने ही बर देखेंगे एक character कहता है दोस्तों My argument is that war makes rattling good history but peace is poor reading कर रहा क्या कम से कम युद्ध से इतिहास तो बनता है सांती तो कायर करते हैं यह लाइने कहां से ली गई है दे डाइनेस पार्ट टू पेर प्लू आइज जुद आ अपस्कूर तू अन टावर इसको और यह दुस्तों का ली गई है युद्धों के बारे में दुस्तों नेपलियानिक वार से दे डाइनेस्ट पार्ट टू एफ़र अमेरिका इस राइड आंसर पैसे नमबर थर्टी सेवन जाबर जस्टस देखिए यह बहुत ही मज़दार कथने एक बार देखिए तो फाइल ब्यूटी अगलिनेस इस दे प्रोविस अफ़ पोएट भद्धी और बुरी चीजों में भी सुन्दरता ढूल लेना ही कभी का मुख्य काम है दोस्तों यह किसमें कहा है हाडी सौ जीट्स एलिएट दोस्तों यह बात सिर्फ कौन कह सकता है हाडी है पस्ते नमबर 38 विच अब फॉलोविंग हिस्टोरिकल इवेंट तुक प्लेस दूरिंग दे एज अफ हाडी दोस्तों करें क्या हाडी के जबाने में दोस्तों कौन सी घटना हुई अपसे ने दोस्तों मैं आपको सेक्सपियर पढ़ा चुका हूँ वार ओफ रोज़िज दोस्तों और वार हंडेड यर्ज आज तो 1337 अर्थिस में है ये तो होगा नहीं और दोस्तों वार ओफ रोज़िज हिंडरी फिप्ट सिक्स्ट के सेकंड के टाइम का था दोस्तों अर्थात ये भी नहीं होगा प्री रेफलाइट मुवमेंट से हार्डी जूड़े नहीं थे गाईज दबोर वार दोस्तों जो दबोर युद्ध हुआ वो हार्डी के टाइम की गहतना थी है वासे नमबर 39 विच रोमेंटिक पोएट हार्डी एडमाइड प्रीश कहते थे आप्टिन ए पीबी सेले वस वर्थ जॉन किड्स कॉलरीच यह भी दोस्तों जबर जस्त क्वास्टन है देखेंगे इस अई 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 जान काश्यर होगा बिबी सेले के इन एटीन सेवेंटी सेवन सी मेरीड चाल्स गेल एंड इन एटीन एटीन सी डाइड सी वोज गाइज कर रहा क्या हाडी का प्यार उसके लिए आदर्स प्यार था दूस्तों मैंने भी आपको बताया था इसलिए दूस्तों कहानी मिलती है किसकी जुड़ अपस्क्योर की और उनकी दूस्तों कजिन थी बहुत प्यार करते थे वह यद्यपी दूस्तों रिष्टे में लोग बहुत नजदीक थे तो इसे इंसेस्ट्वस रिलेशनसिप में रखा जायता इसलिए बाद में वो लोग दूर हो गए सिवज हर कजिन नीस उस्तों अठारस सॉस्त में उसमे एलिजाबेत बी इसको आई अगे अगे इसको देखा है पढ़ा हुए दूस्तों मिश्ट्राइफेना इस देराइड आइड आंसर इसको पैसे नमबर 41, the poem recounts their love affair, ट्राइफेना tells her lover that she is going to be the mother of his child and in turn the love becomes sad दोस्तों क्या, poem दोस्तों love affair बताती है, Hardy और ट्राइफेना की आपको उस poem को बताना है जिसमें दोस्तों वो बताती हैं कि वो जायत उसके बच्चे की माँ बनने वाली है and in turn the love becomes sad दोस्तों और फिर यहीं से संबंद खराब होने लगते है the place on the map, the rustic pond, the end of the episode, thoughts of Fena let's go and guys the right answer is the place on the map guys यह पिये भी उनकी एक poem है, thoughts of Fena पर दोस्तों यह उत्तर नहीं है यहाँ पे next, question number 42 hardy appears a pessimist in his novels and in his poetry उस्तों अजीब बात है क्या दिख गईज, hardy की poetry में और उनके novels में बहुत अंतर है guys तो hardy अपने novels में pessimist दिखते हैं पर अपने novels में दुस्तों क्या दिखते हैं एक्स्ट्रीम पैसिमिस्ट, आप्टिमिस्ट, मेलियॉरिस्ट, फिलैंफ्रोपिस्ट इसको आए दुस्तों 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 यह जो बहुत ही दुखत और इतना tragic ending लिखते थे जो इतना इनका melancholic nature था किसका, hardy का वो क्यों था दुस्तों, his unsuccessful affair भी ट्राइफ है न, his unhappy married life, the disturbing era and environment he lived in, all of these guys, yes. दुस्तों बहुत ही जबर दस्ते गई एक पर देखेंगे, और इस सारी बाते दुस्तों, सारी बाते, ट्राइफेना के साथ उनका दुस्तों संबंद बहुत ही खराब रहा, उनकी married life भी दुस्तों मैंने आपको पढ़ाया कोई बहुत ही जादा नहीं रही, disturbing era दुस्तों, तो सभी के सब डीफ है, दो बाते पे एक दम सही है guys, इसलिए हमारे पास all of these हो जाएगा, 44 दुस्तों हमें हमें किसी hit के लिए नहीं बनाया है, न तो इसलिए हमारा कोई friend है, इसलिए हमें पहले से पीठने के चक्कर में हैं दोस्तों, अब ध्यान सुनेगे, man is a helpless creature in the hands of environment, fate and chance, मनुष्य, दोस्तों, मनुष्य के साथ खेलते हैं उसका वातावरण, उसका भाग, किस्मत, ये च दोस्तों, Shakespeare के point का उल्टा है, किस point का उल्टा है, दोस्तों, एक ध्यान से question सुनेगे, Shakespeare क्या मानता था और उसका उल्टा है, कौन, hardy का सिधान जो दिख भी रहा है, तो Shakespeare क्या मानता है, दोस्तों, the character is destiny, the destiny is character, nothing is possible, the word is a maze, दुनिया एक, भूल बूल ही है, दोस्तों, किसकर आपको Shakespeare का view point बताना है, जिसका उल्टा था किसका, hardy का view point, guys, हाँ, दोस्तों, अगर हेमलेट थोड़ा पहले मार देता, cloudius को तो बच जाता, मतलब दोस्तों, हेमलेट, Shakespeare हमें दिखाता है, character is destiny, वो दिखाता है, अगर character चाहे तो अपनी किसमत बदल सकता है, मतलब दोस्तों, अगर ज़रा सुचिए, अगर अपनी महत्वा कांच्छा पे, गिस करिए दोस्तों, किसमत के साथ अंत नहीं होता, ना तो हेमलेट का, नही मेकबेट का, नहीं अथेलो का, अगर दोस्तों, अथेलो थोड़ा चापलूसी और क्रेडिबिल्टी नहीं होती, हर बात पर यकीन नहीं कर लेता, तो भला क्यों मौत होती, देश्टी मोना की, हेमलेट अगर थोड़ा पहले मार देता, क्लावडियस को, तो हेमलेट को मरने तो आपका उप्तर क्या होता, बीफ बांबे, बुड़े विंदर राइड आंसर को, लसे नमबर, 45, हूँ अड़वाइज्ट, याद करी दस्तों, यस, हूँ अड़वाइज हार्डी नट टो पब्लिस इस फर्स्ट नावेल, दपूर मैन अड़ लेड़ी, यह भी पढ़ा टैनिस इन मिडिल्टन गाई, इसको आई, उस्तों मैंने अब बोताया था, मेरिडित के टेस्ट में बहुत समय थे, मैंने आप दोस्तों बायोग्राफी में पढ़ाया है, मेरिडित के टेस्ट में काफी समय तक थे कौन हार्डी और उन्हों नहीं यह कहा, इसे पढ़ा इसक्राइब से डेडली वोर वेस्ट बिट्मिन दफ्लेस एंड इस्पिरिट, एंड पॉइंट्स दे ट्रेजडी आप अन्फॉल्फिल्डेम्स, दोस्तों करा क्या, हार्डी का कौन सा नॉबल है, दोस्तों जो सारीरिक सुख और स्पिरिचुल लब के बीच में को वार को दिखाता है, और दोस्तों यह अत्रिप्तिक शाओं का दोस्तों नॉबल है, आप्शन ए, जूट दो अप्सक्योर, अपेर अफ ब्लू आइज दे गूइंग डाउन टू अटार, दोस्तों, अरभी दोस्तों मैंने आपको बताया था, जूट दो अप्सक्योर, दोस्तों, म मैंने दोस्तों यह आपको पढ़ाया हुआ है, मैथ्यो अर्नल्ड बहुत पहले ही कवर हो गया था, आए हम सुरू करते दोस्तों, मैथ्यो अर्नल्ड इस्टार्टेजिस केरियर एज दोस्तों, मैथ्यो अर्नल्ड ने अपना केरियर काहे के रूप में सुरू किया था दोस तो हमने पढ़ा है काफी समय तक दोस्तों और उन्होंने काफी सुधार किया इस्कूली व्यावस्ता में यह वस दे इंस्पेक्टर फिस्किल्स गाईज है और प्राइंस्पेक्टर फिस्कूल सी इस राइड आंसर नेक्स्ट दोस्तों मियू कहें पीता एड्वीन आर्नल्ड स्क्राव्ण टॉमस एडिसर्ण कहा आए है मैं यहल्म्न एक गलत आप्षेब्शतों आथर यूजू स्प्लाव्ब ओस्तों इनके वह दोस्त थे जिनके उपर उस तो तॉमस एडिसेन एक ग्यानिक है दॉस्तों, the right answer is, कि उनके पिता का नाम था दॉस्तों, he was also the principal chief teacher of rugby chapel के दॉस्तों, and the right answer is, वीफ बॉंबे, yes, Thomas Arnold, yes, which age period Matthew Arnold belongs to, दॉस्तों, क्या, Arnold को किस age में रखा जाएगा दॉस्तों, Romantic age, Victorian age, modern age, post-modern age, guys, let's go, yes, I, हम सब जानते हैं, so he came in Victorian, yes, let's go, person number, I, 50, hearing the death of Arnold, an accident, in an accident, a certain critic remarked, guys, दॉस्तों, आई, yes, यहां से एक काम चल जाएगा, दॉस्तों, इतने option काफी हैं, इसके लिए, Arnold की death को सुनते ही, दॉस्तों, एक critic ने remark किया था, क्या कहा था, there goes our greatest scholar, there goes our last Greek, मतलब दॉस्तों, and तीसरा, there goes the greatest poet of our generation, मैं दॉस्तों, D की जरुत तहीं मैं आपको hint दे रहा हूँ, यहीं तक में आपका क्या है, answer है, दॉस्तों, आप सभी जानते हैं, the study, दॉस्तों, जो उनका critical AC आया था, जिसका नाम था, the study of poetry, गाईज, पढ़ाया हुआ है जब, the study of poetry, दॉस्तों, the study of poetry में दॉस्तों, उन्होंने याद करी, एक method बनाया था, जिसका नाम था, test stone method, गाईज, हैं, अभी आगे आएगा भी साथ question में, test stone method, उन्होंने कहा, जो महान writers हैं, उनके writing को मानक मान करे, critic, दूसरे लोगों की writing को criticize करे, दूस्तों, उन्होंने कहा था, Shakespeare, Dati, दूस्तों, Homer, ऐसे लोगों को classics of literature माना है, दूस्तों, Milton and all that, और दूस्तों, उन्होंने कहा, कि humor तो है, चासर, पर चासर में serious net नहीं, इसने उन्होंने चासर को नहीं माना classic, द्याना किया, दूस्तों, चासर को classic नहीं माना है, किसने, हमारे Arnold साहब ने, दूस्तों, वो classicist लिट्रेचर को ले करके, दूस्तों, यह क्रिटिक ने कहा था, देर गोज आवर लाश्ट ग्रीक, इसको question number 51, आए, जबर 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 कथन, बूड बन रहा है, दूस्तों, यह दिखते हैं, आर एल, रबर्ट लूइस स्टिवेंसन, गाईज, रोट, पूर मैट, ही जबर लूइस स्टिवेंसन, ने लिखा दूस्तों की बेचारे, मैथ्यो अर्नल्ट, अब वो मर चुके हैं, लेकिन सायद ही वह स्वर्ग में जाकर इस स्वर्ग को पसंद करें, किसके बारे में लिखा है दूस्तों, मैथ्यो अर्नल्ट, कीट्स, टी एस एलिएट, डबलो बट्लरीर्स, दूस्तों, तो मैं बिलकुल उत्तर आप समझी गए हैं, मैट लिखा है, तो मैथ्यो अर्नल्ट है, क्योंकि इसके अलाओ किसी का मैट से नाम ही नहीं शुरू है, पर मैं आपको इसमें खास बात किया है, दूस्तों, आप जानते हैं, उन्होंने बहुत सारी पुस्तके लिखी, दूस्तों, जैसे, गॉड और्नल्ट, दूसरा, लि मैट से का सकता हूँ, कि आज जिन्हें हम अपना महान गरंत मानते हैं, जैसे बाइबल, उन्होंने का, दूस्तों, इस सुरुवात से पोईट्री की किताबे हैं, इनमें कोई भी सच्चाई नहीं है, और क्राइश जैसी कोई भी वात नहीं, गाईज, तो इस से और को लोकर गाड में, दूस्तों, वो यकीन नहीं करते थे, बाइबल वोले गाड में, तो यहीं पर आगया, तो यहीं पर आपका उत्तर भी है, तो आगे नहीं जाना है, फू कॉले टीन सिंचुरी दे एज अफ प्रोजेंड रिजन, दोस्तों, अच्रहवी मैंने पहले भी पढ़ाया, दोस्तों, अच्रहवी सताब्दी को एज आफ प्रोजेंड रिजन किसने कहा था, दोस्तों, आपसे ने, मैथ्यू अर्नल्ड, टी एस एलियट, और एमर इसको, है, तो हम आपको बता दे, मैथ्यू अर्नल्ड ने ही दोस्तों, अच्रहवी सताब्दी को एज अफ प्रोजेंड रिजन माना था, दोस्तों, है, प्रोजेंड नमबर 53, यह देखे गाई, जो मैंने कहा था, वही आ गया, देख लिए, जो मैंने कहा था, प्रोजेंड फ्रम होमर, डांटे, सेक्सपेर, और प्रोजेंड लीए, अपना क्या, डांशेंस चों मैया, टांटेर, जो मैथे्ड, लीटरी, मैथेड, कल्च्रहल, है, zostैक, वोजेंड, मैंने आपको बताया, दौस्तों, हीवोंटेंस तूर उन्टेंस धारा ही डांटे रई राइंब सर्ड़ ऐसे अमबर 54 फू कि इसाल लेक्स ही सीरेस्सिंश एकिस Bere narrow कि तो कि चासर में को नहीं माना जा सकता मैंने aby देख silly ने गई है किसsten दो बोला कि चासर महें कभी तो हैं और उनने दो क्लासिक्स में नहीं रखा जा सकता वह कुंगो उनके अंदर सीरियसनिस की खमिये कि मैंने जो बोला ता वही आ गया इसने कहा है कॉलरेज ने टेनिशन ने मिल्टन ने दोस्तों आपको देखना ही नहीं है वो आप्सेंस आए दोस्तों नीचे चला गया है तो हम यहीं पहलेंगे दोस्तों और यह सब जानते हैं और नॉल्ड ने कहा है इस गो अगे डिश्टों मेथट किस ने दिया था अर्नल्ड ने डाटे ने अरिस्टोटल ने फैक्टरार्च ने दोस्तों तो हम सब जानते गाईश टेच स्टों मैथट इस गिवन बाई मैथ्यो अर्नल्ड तो लिट्रेरी क्रिटिसिजम का मैथट है फिर से सुनेंगे इसमें सबसे बहतरी क्लासिकल राइटर की राइटिंग को ध्यान में रखते हुए आपको किसी अन्राइटर की राइटिंग क पूजज करना है मतलब इस से क्रिटिसिजम आसान बन जाती है तेरी में जॉस्तों आप चला streaming डे कानषेट लातirk रहे और सुने टुलनात्मका लोचना का जनक माना जाएगा किसको विप इक राइट of comparative criticism क्यों तो बाकी के बेहतर राइटर से compare करते हुए आपको अन्य राइटर की कृतियों को देखना है सब्सक्राइब आपको बोला इन विच काटेगरी देखें आपको बोला इन विच काटेगरी देखें आपको बोला क्रिटरी में कोई खास दम नहीं दोस्तों अर्णल्ड को में क्रिटीक के रूप में किस काटेगरी में रखेंगे आप से ने रम्यंटिक्ट मार्कसिस्ट ऐस्थेटिक ग्लासिसिष्ट कि यस का है है हम सब जानते हैं दूस्तो उन्हें रखा जाएगा क्लासिकल क्रिटिक क्लासिस्ट इसको पैसे नमबर 57 आप देख सकते हैं दूस्त क्या बढ़ी हाँ बात कि दूस्त इस लाइन को पढ़िएगा मुझे बहुत पसंद आपको अच्छा लगेगा एस इन विच वर्क अरणर्ड सेंज बिजनेस अब क्रिटिसिजम इस नीदर तो फाइंड फॉर्ट नाट डिस्पले दिस्पले दा क्रिटिक्स ओन लर्निंग नौर इंफ्लूएंस या बात कही गया इच्छा इस तो नो डबेश्ट विच विच है बीन थाट और सेड इन दे वर्ड करा दूस्तों कि एक क्रिटिक का काम यह नहीं है कि वह किसी रचना की कमिया निकाले या अपनी नौलिज दिखाये कि कभी से मैं ज्यादा बुद्धिमान हूं इसलिए मैं क्रिटिक बना हूं बलकि तो जो सर्वस्रेष्ट है जो बेश्ट रचना है जो किसी कृति की उसको ले आए बाहर करे पॉजिटिव पॉइंट्स धून के निकाले यह दोस्तों उन्होंने कहां कहा है ऐसे इन कृटिसिजम खल्चर एन अनाची लिट्रेशर एन डोगमा नन अप्टीज गाईज हैं आप जानते हैं उनकी इस नाम से एक बुक आई थी इस तो यह उनकी दूस्तों एक एक सीरीज यह आती थी एसे जिन क्रिटिसिजम गाईज है इसको आए इन विच और वर्क अर्नॉल्ड इंप्लाइज दे टर्म कल्चर बार्बारिजम फैलिश्टिन्स एंड हैबराईजम रख अगर बहुत णको थीन क्लास में समाज को उन्होंने बाटा है तो बहुत मज़ेदा वसको आपको यह भी बहुत इंप्राइजा आगर बहुत डीप गया दुस्तों तब यह पूछा जाएगा सोसाइटvelmente को थीन तो संस्कृति को किस में बाटा है उन्होंने, क्या, बार्बारिज्म, फिलिस्तिन्स, एंड हेबरेज्म दोस्तों, क्या, कल्चर एन अनाची, गौड एंड वाइबिल, लिट्रेचर, फ्रेंडशिप्स गार्लेंड, सेंट पॉल एंड प्रोटेस्टेंटिज्म, इसको आई, इस, और यहां दोस्तों, उन्होंने कहा, दोस्तों, एक, यह है, बार्बरीज्म, दोस्तों, जो दुनिया में काबे को नश्ट करने में लगे हैं, दोस्तों, फिलिस्तिन्स, जो मौज मस्त वाले हैं, दोस्तों, लास्ट में, जो कला की समझ रखते हैं, तो फिल हाले हैं, उन्होंने कहा है दुस्तों कल्चर एंड अनाची दुस्तों बहुत ही फेमस उनकी बुक है इसको परस्टर नमबर 59 मैथ्यू अर्नल्ड रोज टुद पोजीशन आप चेर मैंसिप पॉट्री एड दुस्तों याद करिए यह भी मैंने आपको बड़े अच्छे से पढ़ाया ह तो मैं आपको इसके पीशे की कहानी भी बताऊंगा जोस्तों इन में से किस यूनिवर्सिटी में अपने कारे के दौरा इतनी प्रसिद्धी पाली अर्नल्ड ने कि उन्हें प्रमोट किया गया चेर मैंसिप पोईट्री के लिए गाईज अपसे ने ऑक्सपोर यूनिवर्स सिटी खेंब्रिज यूनिवर्सिटी एडिनबर्ग यूनिवर्सिटी लीड्स यूनिवर्सिटी इसको आई तो मैंने दुस्तों याद करिया मैंने आपको पढ़ाया था अर्नल्ड वास्ट फर्स्ट प्रफेश्यर ऑफ हिस्ट्री दूस्तों एक रिकॉर्ड है उनके नाम यूज होता था और अर्नल्ड इसे पहले वेक्ति थे दोस्तों जिन्होंने इंग्लिस में अपने लेक्ष्यर डेलिवर्सिटी और है और अक्सपोड यूनिवर्सिटी इसको इस पैसे नमबर अक्सपोड दोस्तों आफ करेंगे एस अर्नल्ड वन अप्राइज एट रगभ प्रेंड यस आई पूर फ्रेंड अलाक्र अलरिक एट रोम खैसर अट रोम बैल्ड डेट आइए यस तो यह नहीं आप पढ़ा है इसकोल अलरिक एट रोम स्कोड पास्यर नमबर 60 वन दोस्तों अक्रडिंग टू यस याद करें दोस्तों मैंने आपको कवर किया है कि अकार्डिंट्य अर्नल्ड हुज नेक्ष्ट टू सेक्स्पियर और मिल्टन्स के बाद कौन आएगा कटेगरी में आप से ने कॉल रिच ड्राइडन वर्सवर्थ पोब इसको इस कि अज़्टों उन्हों ने देखिए गाई यह पोईट्री की बात है कि टीसिजम की बात नहीं दोस्तों वस्वर्थ यस आई परसे नबर 62 गाई जाए यह बहुत अच्छा वाद दोस्तों आ गया यह उनका बहुत फेमस कथन है गाई उनकी पोईट्री की डेफिनीशन दोस्तों देखिएगा बहुत ही बढ़िया बहुत ही परफेक्ट डेफिनीशन गाईज है पोईट्री इसका दोस्तों ग्यों डेफिन दिया है पोईट्री को जज्च किया जाया जो कंडी संस्क्राइब दुस्तों फिक्स्त होँआं बाइदल लौज अप पोईट्री कुष्यन ग्यों स्क्राइब घर गाई इसमें कोईट्री को घर नियमा बागू हुने चाहिए यह उन्होंने किस में किस सब्सक्राइब आई इस को आए इस को आए इस को आपको पढ़ाया हुआ है यह तो उनका अठारा सौसी में आया ने बन तो उन्होंने करें क्रिटिसिजियम में पोईटिक रूल्स मदब तो वास्तविक दुनिया के अधार पर नहीं आर्टिस्टिक साइड को भी विचार किया जाना चाहिए यह पोईटिक का क्टिसियम करने में और राइट आंसर इस एसे अठार सब्सक्राइब तो एसे अंधे स्टडी अप्ट्री गईज नेक्स्ट नेक्स्ट फाइंड नेम अप पोएम इन विच एम्पीडोकलीज अफिल आई दोस्तों जिसमें एम्पीडोकलीज एक फिलोसफर होता है सिसिली का जो जो एटना का जो जो आला मुखी है उसके क्रेटर में कूद कर आत्मात्या कर लेता है आपसे ने एम्पीडोकलीज ऑन एटना बैल्डर डेड रक्सेट या रक्सकेट इंफेक्ट शेर्च अफ इसको आई सुरू करते हैं अखेए आई और दोस्तों नाम से ही पता चल रहा है एज यू कन गेस फ्रम दे नेम इटसेल्फ आप नाम से ही पता कर सकते हैं दोस्तों यस यस दोस्तों क्या एंपीड़कली जोने टना है एफ और अमेरिका इस तर आई राजकता यह दोस्तों बेसिकली किस मुद्दे पर आधारी थे अपसे ने रिलिजन धर्म पर theology दोस्तों धर्म सास्त्र पर या education इसको तीन पर ही काम चला लेगे हम लोग आई शूर करते ही यस उसको तो आए दोस्तो आपको बता दें Yes Yes तो यह धर्म सास्त दोस्तो इस्वर के उपर बहुत बड़ा मुद्दा उठा दिया था तो देखें यह रिलीजन चलेगा पर तो रिलीजन से सिर्फ धर्म यह धर्म सास्त फ्योल जी दोस्तो इस्टेड़ अफ गौड एंड रिलीजन और देखें दोस्तो 65 दोस्तो दबेशिक थीम ऑपर नर्स लिटरेशर एंड डोगमा इस वोट गाई जो दोस्तो अर्नल्ड की प्रमुक्त प्रस्तक है दोस्तो जिसका नाम है लिटरेशर एंड डोगमा दोस्तो इन लिटरेशर एज अप्लाइड इन लाइफ गाईज है इसको आपको बता है वही बात है मैं दोस्तो मैंने ही तो बोला उन्होंने दोस्तो सीधा सीधा कहा दिया कि जिसे आज आप बाइबल समझ रहे हो शुरुवात में पट्री थी इसमें गौड जैसी कोई बात नहीं और यह इस बेश्ट ऑन गाईज यह है इसा एक लिट्रेचर पर भी नहीं दोस्तो पोईटरी को ही हमने दोस्तो आज रिलिजन मान लिया है और यही है डिश्त आया इस सटरी बात या धर्म दोस्तों यह दोस्तों बहुत सब्सक्राइब के दुस्तों इतने कोटेसन पहले भी पढ़ चुके कापी आजिए अर्नल्ड कॉल्स प्वेट इन भेऊटिफुल ब्ट इन ब्राव दोस्टो इसको अरनल्ड ने कहा था कि बहुत की बढ़िया कभी थे पर उन्होंने अपनी सारी उर्जा सारी चमक फालतु बख्वास के पॉइंट में खो दिया मैंने आपको पहले भी इसे पढ़ाया है सेले कीट्स टैनिसन वाइरन लेस्ट को आई हमने दुस्तों उस आदमी का नाम पहले गिस कर लिया है सेले इस दर आएट आंसर सो सेले एक ऐसे आज भी जो कभीता के दोरा क्रांती ना चाहते थे और दुस्तों क्रांतिया कभीता से नहीं आती दुस्तों है यह कहा किसने अर्नल्ड ने है 67 फोर मैथ्यू अर्नल्ड गाई जबर जस्तों मैथ्यू अर्नल्ड के लिए दुस्तों क्या था पोट्री आप रिबोर्ट अगेंस्ट मोरल आइडियाज दुस्तों वो कहते थे कि नयतिक विचारों से गाई बड़ी अजीब बात है उन्होंने का नयतिकता से पोट्री को आप करना चाहिए यहें किया पोट्रीअ प्रीमोर्ट अगेंस्ट मोरल आडि ह्या द सतों कैसी प्रिए है देंसके प्योरट फेट्री आıllप रिबोर्ट अगेंस्ट अर्व जयाइडियाज इंधो इम्मोर स्पोट्रीचीं aj अगर आप इम्मोरल कुछ भी लिखते हो तो आपकी पोईट्री दोस्तों जीवन के खिलाब बिद्रोफ मानी जाएगी यस मैंने लगा दोस्तों यहां इम्मोरल है इस मोरल आइडियाज इस पासे नमबर आए 68 in which chapter of culture and energy does Arnold mention heberism and hellenism दोस्तों आई जबर जस्तों हबरेजम और hellenism के concept को culture and energy के किस chapter में बताया है किसने अरनल ने Chapter 3, Chapter 4, Chapter 5, दोस्तों एक बार देख लेते हैं, Yes, Chapter 6, दोस्तों, तो 3, 4, 5, 6 है, आप ऐसी बता सकते हैं, Yes, इस उसको याद रखिएगा चैप्टर माफ करें दोस्तो 3, 5, 3, 4, 5, 6 तो आपको बता दें दोस्तो इस बीन रीटेन इस चैप्टर 4 इस चैप्टर 4 इस बड़ा रोमन अंकों में मेरी सिती बड़ी खराब है दोस्तो तो इसलिए मैं दो तीन बार चेक कर रहा था इस इस तो MP डेकलीज ओन एटना कैसी पोएम है दोस्तो अनरेटिव पोएम ड्रामेटिक पोएम और वर्स टेल एन एडवेंचरिस टेल इन वर्स गई जाए इसको आए अकिए सब्सक्राइब ड्रामा के है तो दुस्तो पोएम ही पर यह ड्रामा के फॉर्म में लिखी गई वे दिपी ड्रामा की स्रेडी में नहीं आता गाई जहां इसको पास्टर नंबर आई इसको यहीं से यह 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 दोस्तो मैं आपको कोटेशन में रटवा दिया पर यह दिखी गया अर्नल्ड सेल्ड अबउट फोएड विधीन इस बार्न और रियल पोट्री दोस्तों अर्नल्ड ने एक पोएट के बारे में लिखा था कि इनके साथ ही इंग्लेंड की असली की पोएट्री सुरू होती है वो कौन था दोस्तों सेक्स्पेर मिल्टन चासर ही इसको आए और सही उत्तर है आल आफस्ट नोदर राइड आंसरी जोने दोस्तों चासर को ही इंग्रीस पोएट्री का फादर माना है दोस्तों इसको यस पासर नमबर 71 फू कॉल्स अरनल्ड को भी लपेटा गया दोस्तों ये दिखते हैं फू कॉछ अरनल्ड अ प्रोपोगैंडिस्ट उफ लिटरेजर एंड एंड और्वर्क्डी स्कूल इनस्पेक्टर। दो किसने अर्नल्ड की बुराई करते हुए लिखा है दोस्तों कि वो लिट्रेचर में प्रोपगेंडा फैला रहे थे और दोस्तों कुछ जादा ही काम करने वाले इन स्कूल इस प्रेक्टर थे इसलिए वास्तविक्ता को नजर अंदाज करते हुए अधिकार जमाने की कोशि इसकी है किसने का है दोस्तों आपसे ने डबले एच और इन टी एस एलिएट एफ और लीवीज आई ए रिचर्ड हां इसको अज़स्तों मैं जैसा नाम था मैं वहीं किस कर रहा था रोमेंटिक और मोरल आइडियास के बहुत खिलाब थे दोस्तों कौन टी एस एलिएट और किसने का है दोस्तों टीस एलिट ने अर्नेट की खूब वाट लगाई दोस्तों अगे जबर जबस तहां आरेनल ने दोस्तों एक पोईट के बारे में लेका था क्या कि हीज पोईट्री इस दर्यालिटी हिस फेलोसफी इस एलिज़सन इस करिए गाईज इस आदमी को जबर आरेनल ने दोस्तों किस पोईट के बारे में लेका था कि उनकी पोईट्री तो वास्तविक्ता है और उनकी जो पोईट्री में फेलोसफी है वह एक भरम है जो कभी भी संभू नहीं है इसके बारे में सेले वसवत चासर हाँ ऐस को कि आई है कि आए है कि आए है कि आए है कि सुजान काश्चर होगा दूसकर तो वस्वत जराए टांस का इच्छर इसको कि आए है कि आए है जैसा नहीं है काफी लगों ने अधिक एक क्रिटिक ने क्या कहा है और दोस्तों मैं खुद मानता हूँ यही अर्नॉल्ड की मतलब मैं खुद नहीं समझ पाया कि जो पोईट्री की अपनी डेफिनीशन मानते थे उसको खुद फॉलो नहीं कर पाए कौन हम कि एक पोईट के रूप में उन्होंने वो फिलावसोफी खुद नहीं फॉलो की जो पोईट्री की डेफिनीशन देते हैं यह रिखते हैं किसने क्रिटिक ने कहा है कि मैथ्यो अर्नल्ड लिट्रेचर से दुनिया को ज़्यादा बदलना चाहते हैं पर इसके कलात्म पक्ष पे जोर नहीं देते मैथ्यो अर्नल्ड कॉन एसी वोट अलबर्ट एश डबलू गरोट लेवनल ट्रेलिंग है इसको राइट आंसे गाइज इस डबलू एश गरोट इसको पैसे नमबर 73 गैज पढ़ाया हुआ है इसनी सही हो तर्दीजी और की रचना मेरोपी जो भी है कौंसा वर्क काइसा वर्क है मैंने आपको पढ़ाया हूआ है dramatic poem a more memorial was a was still a poem inках records आए अगे दोस्तों आपको पहले पढ़ाया था मेरोपी उनकी दूस्ते ड्रमेटिक पोएम है दूस्ते ड्रमेटिक पोएम एफ फॉर अमेरिका इस राइड आंसर वाइसे नबर सिप्टिया वोट काइंड आफ वर्क इस अर्नोर्स दे इश्टरेड रेवलर दोस्तों। याद करिए यसुआ है उनकी पोएम फी जूस्ते इश्टरेड रेवलर अदुस्तों जो इनकी रशना है वह वो कैसा वर्क है दोस्तों A dramatic poem, a poem through dialogues A poem in rhyming verse A poem in free verse Yes Okay अबस्तों जैसा मुझे मालूम था इस poem में कई character आपस में dialogue करते हैं Dialogues में poem पूरी की पूरी लिखी गई है वस्तों नमबर 76 वो डज अर्नल्ड लेमेंट इन डावर बीच गाईज है गेस करिए आपको दोस्तों पूरी poem पढ़ाई है डावर बीच उस्तों जो उनकी poem डावर बीच है गाईज किसकी डावर बीच अर्नल्ड की उसमें वो किस चीज के खोने का दुख प्रकट करते हैं अर्नल्ड लावर बीच आवर लावर बीच यह से उनकी अर्नल्ड रिलिजन पर दुस्तों लिखा है पोयम ऑर अ मरीका इस द्राइब आँज़ तो पासर नंबर पासर नंबर 77 Which of the following poets Wrote the poem entitled Dower Beach दोस्तो आये दिखते हैं इन में से किस poets ने दोस्तो एक poem लिखी जिसका नाम Dower Beach था दोस्तो बताने के जबते हैं अभी आप उपर ही पढ़के आ रहे हो Arnold Tennyson Milton Bursworth इसको Guys the right answer is It was written by A for America is the right answer Question number 78 Who regarded poetry as the criticism of life guys किसने poetry को criticism of life माना गाईज है आप से ने Matthew Arnold, Worsworth, T.S. Elliot, I.A. Richards और हम सब जानते गाईज कि सही उत्तर है Poetry को criticism of life माना है किसने Matthew Arnold ने गाईज है The right answer is Matthew Arnold Question number 79 Who is referred as Europe's saged head And phygeesian Of the Iron Age by Arnold Yes तो Arnold ने किसी योरोप का suggest दोस्तों सबसे पवित्र सर या ब्यक्ति माना है और उसे phygeesian माना है Iron Age का किसे Worsworth, Byron, God, Shakespeare मैं यकीन है दोस्तों का आपको याद होगा कि मैंने आपको एक poem पढ़ाई है जिसमें उन्होंने बेसिकली वर्सवर्थ पर दोस्तों उन्होंने दो और लोगों को लिया है कि इसको गोद को और वायरन को भी लिया है तो महां दोस्तों गोद के लिए भी ये बाते आई हैं तो दाराइट आंस इस शीफ चे नहीं इसको पास्य नंबर 7080 गाईज वेंड वाज लिट्रेचर और डोगमा पब्लिश्ट किया किस थे यह दुस्तों थोड़ा सा रहेगा देख लेंगे मैं थी ओर ने दुस्तों लिट्रेचर और डोगमा को कब पब्लिश्ट किया है वैसे नंबर 81 मैथ्यो अर्नर्ड सोहराब और रुस्तम इस टेकन फ्रम दे स्टोरी ये गाईज कई एकजाम में कोश्चन आया है आए तो आप जानते हैं उनकी पोएम की सोहराब और रुस्तम यह दोस्तों उनके किस आई मिन इसका सोर्स कौन सी पुस्तक है अरेवियन ना फिर दोसी साह नामा रुबैयत अफुमर ख्याम है इसको आई इस तो दर राइट आंसरीज गया इस फिर दोसी का साह नामा से रुस्तम यह कई एकजाम माया गया जिसको याद रखिएगा मुझे इसा लग रहा है में भी हाजाए हुरूट सोहरब एंड रुस्तम दोस्तो सोहरब एंड रुस्तम किस ते लिखा गया जिस है आई दोस्तो आप जानते हैं यह लिखा है किस ने यस मैथ्यो और रेनल्ड इस दर राइट आंसर इसको पैसे नमबर 83 वीच आप दीजिज नोट पोएम बाई मैथ्यो और रेनल्ड का इस हैं सब पढ़ाया है दुस्तो याद करिए इन में से कौन सी रेचना मैथ्यो और रेनल्ड की नहीं दुस्तो दा फॉर सेखेंड मॉमन जावर बीच ट्रेश्टम और आईसल्ड किंग्स ट्रेजडी हैं आई यस और राइट आंसर इसकी यह है मैंने दुस्तो इस सब की कहानिया हमने पढ़ी हुई है इस तो दर राइट आंसर इस किंग्स ट्रेजडी इसको पैसे नमबर 84 इन मैथ्यो अर्नर्ड कल्चर इन अनाची तर्म फिलिस्टाइन इस यूज़ फॉर आई दुस्तो जो उनकी पुस्तक है दुस्तो कल्चर इन अनाची उसमें फिलिस्टाइन टर्म किसके लिए यूज इस किया गया है दॉस्तो दे इंग्लिस्ट क्लाश दे इंग्लिस्ट क्लास गेंग्लिस्ट ट्रेजी अठीक क्लाश यह लिए दो sendiri आत्लो आंत्यों है आई मिन सरड देने वाला है यह दोस्तों इंग्लिस मेडिल क्लास को कहा गया है पसे नमबर 85 मैथ्यू अर्नर्ड्स रगली रगभी चैपल कमेमरेट्स दोस्तों जो उनकी पोएम है रगभी चैपल दोस्तों एक किसको याद करती है उपसे नहीं देट अब इस फादर देट आफिस फ्रेंड देट अफ पगर्ल देट आफिस रिलेटिव है आई जैसा मैं पहले ही पता चुका हूँ उनके फादर ही वहां पे स्कूल के हेड थे दोस्तों और यह दिखाता है उनके पिता टॉमस अर्नर्ड की डेथ को गाईश है देट आफि तो यहां भी दोस्तो तीन आप्षन है तीनों में उत्तर है आप जानते हैं अर्णल देज दोस्तो अपनी पैस्टोरल एलजी थाइरसिस में किसकी मौत के प्रती बिलाप किया है या दुख प्रकट किया है आर्थर हुज क्लाव आर्थर हल्लम डवली एच आउड इन है इसको आएए शुरू करते हैं और सही उत्तर है दोस्तो आर्थर हुज क्लाव दो राइट आंसर इज उनके दोस्ते दोस्तो हम सब जानते हैं वैसे नंबर 87 गाईज जो दोस्तो पोएम जो उनके पैस्टरल एलजी है दोस्तो उसमें थाइरसिस का करेक्टर कौन है पी बी से ले आर्थर युज क्लाव आर्थर हल्लम एडवर्ट किंग आए हम सभी जानते हैं दोस्तो इसमें हमको बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना अब यहां व्याक्ष्या की कोई जरुत नहीं है वी पपॉम इस दराइट आंसर दोस्तो उनके दोस्त आर्थर युज क्लाव हैं दोस्तो डिसको 88 मैथ्यो अर्णर्ड वस नौट वस्तो इन में से मैथ्यो अर्णर्ड क्या नहीं थे अपुएट अ कृटिक ऐसे इस्ट नौवलिस्ट देखके पता चल लाए दोस्तो क्या सही उत्तर है तो आप समझ सकते हैं उनके पोएट के रूप में आउतार आपने पढ़ाई है अर्थाते आपका उत्तर नहीं है क्रिटिक ही वो थो है वो भी सही है क्रिटिशिजम में प्रोज लिखते थे एसे यह भी सही है कि विखने यह इसको वैसे नंबबर 89 रगभी सैपल भाई मैथ्यो अर्नल इज रिटिन दर मेमोरी ऑफ आए दुस्तों दुस्तों इसे थोड़ा थोड़ा घूमा देता है अर्नल्ड का दुस्तों रगभी सैपल किसकी मेमोरी में लिखा गया है टैनिसन सेक्स्पियर छॉमस अर्नल्ड कीट्स इसको आई अधराय डांस गया इस टॉमस अर्नल्ड आप जानते हैं दुस्तों उनके पिता के परसे नमबर 90 दुस्तों आई अधर दुस्तों जितने आप्शन दिख रहें उसमें यह है मैं देखते ही जान जाता हूं दुस्तों उतने में ही उत्तर है तो परिशान नहीं होगी आप्शन डी की यहां कोई जरत नहीं पहलाल सुर करते हैं फ्रॉम विच पोएम दो फुलोविंग लाइन सा टेकन दुस्तों अर्नल्ड की किस पोएम से लाइने लिगे ही दुस्तों क्या वेंडरिंग दुस्तों बड़ा फेमस लाइन हैं की वेंडरिंग बिट्मिन टू वर्ड्स वन डेट द अधर पावर लिष्ट टू बी बॉर्ण विद नो वेर एक टू रिष्ट माई हेड कर रहा है दुस्तों कि दो संसारों के बीच भटकता हुआ दुस्तों मैं एक खत्म हो चुका है दूसरे में पैदा होने की हिम्मत नहीं है दुस्तों क्या मैं अपने सर को आराम के लिए कहां पे रखू दुस्तों डावर बीच स्कॉलर जिप्सी गरांडे कैश्ट्रूज यस और सही उत्तर है दुस्तों यस गरांडे कैश्ट्रूज यस क्वासे नमबर नाइटीवन दुस्तों अबाउट होम अद फॉलोविंग लाइज रीटेन बाई मैथ्यो अर्नल्ड गाईज है यह यह लाइन ने दुस्तों मैथ्यो अर्नल्ड ने किसके लिए लिखा है ओ श्ट्रॉंग सोल बाई वोट सोल टेरिश दाव नाव फॉर देट फोर स्योर्डी है इस बेल लेफ्ट वैन गाईज कर क्या श्ट्रॉंग सोल तुम किस किनारे पर रुके हो यह दोस्तों फाइनली वह ताकत वह उर्जा आप चली गई है किसके लिए अबाउट इस फादर इन एल्जी रगवी चैपल अबाउट आथर हूग क्लाव इन थार्शिस अबाउट स्कॉलर जिप्शी अबाउट सेक्सपीर्स इन अ सॉनेट रिटेन उन हिम इस इसको और यह दोस्तों लिखा है उन्होंने अपने पिता के लिए दोस्तों अबाउट इस फादर इन एल्जी रगवी चैप लिए बिच पोर्म वोन अर्नार्ट अक्सफोर्ट प्राइस गाई शां दोबारा आ रहा है दो किस नौद दोस्तों पोर्म के लिए अक्सफो अभी दोस्तों पढ़ाया भी था मैंने यस तो गाइज दर राइट आंसरी रिपीट हुआ है एलरिक एट रोम है पासे नमबर फॉर्टी नाइन्टी थ्री यस यह बहुत फेमा से गाइज वेरी इंपॉर्टेंट वेरी इंपॉर्टेंट दोस्तों यह कोटेशन और यह कोश गई हैं एंड वी आ हैर आना डार्क लिग प्रेन स्वेप्ट विट कन्फ्यूज अलार्म सब स्ट्रगल एंड फ्लाइट वर एग्नोरेंट आर्मीच क्लैस बाइन आइट दोस्तों करा क्या और हम लोग इस दुनिया में दोस्तों ऐसे ही कठे हुए जैसे confused alarm से दोस्तो सेनिक कठे हो जाते हैं और अधेरे में मार काट करना शुरू कर देते हैं बिना ये जाने की वो अपनी सेना को मार रहे हैं या दुसमन की सेना को मार रहे हैं और ये लाइने दोस्तो कहा की हैं डाव दीच की हैं सीफ चैनेज दराइड आंसर इसको पसे नमबर 94 गाईज आई है इसके रिए कोस्चन देखते ही दोस्तों मैं तो ये भी नहीं कहूंगा कि आप उत्तर का इंतजार करो कमांड तो दोस्तों ऐसा ही होना चाहिए पराई एक बार मैं आपको मौका देता हूँ देखते हैं क्या उनकी दोस्तों किस पोएम से लाइने ली गई हैं अदर्स बहुत बार दोस्तों इसको लिया है मैंने कोटेशन में भी कई बार लिया है अदर्स अबाइड आख क्वेस्टन दाव अफरी करा क्या कि और सब पे तो हम उगली उठा सकते हैं और सब पे प्रस्न भी कर सकते हैं हम कोस्चन कोस्ते हैं आप एक डवियांनी की तरह मुश्कुराए जाते हो दोस्तों यहां किस में कहा गया है यहां पे दाव सब्थ किसके लिए आया है Milton, Spencer दोस्तो इसके सारे option दिखा देता हूँ ऐसे उत्तर देखने की जरुत नहीं दोस्तो उत्तर देख के ही आपको बताना चाहिए था और आप मैंसे काफी लोग के उत्तर आ गए दोस्तो यह उन्होंने कहा है किसके लिए दोस्तो यह उन्होंने कहा है सेक्स्पेर के लिए गएज सीफ चने इस दराइट आंसर अब दोखे गएज मही से तोड़ा दूसरा question का तरीका दो फ्लोविंग लाइज अपियर इन एंड दाव फू डिट देश्टास एंड संबीम स्नो self-schooled, self-scanned, self-honored, self-secure करा भी यह आपकी schooling खुद से हुई आपने खुद को ही criticize करके सुधारा आपने खुद को कोई और नहीं तो आपने खुद को आत्म सम्मान को आगे बढ़के काम किया यह दोस्तों किसके लिए है सेक्स्पियर, रगभी चैपल, ढाव बीच, छोमा गरेट दोस्तों यह लाईने कहां आती है इसको आई यह है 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 इसको एक मिस्टेक हो गया हमने स्कूल में यूनिवर्सिटी मिस कर दिया मैं पीछे जा रहा हूं यह बिलकुँ सही गाईज यहां पर आईए एक बार पीछे चल लें यह सब सही दोस्तों यहां पर है इस इस गाईज मैंने ध्यान नहीं देखा में लगा इसकूल दोस्तों इसकूल वारी थी कौन मैंने ध्यान नहीं दिया ऑक्सफोर्ड प्राइज लिखा है दोस्तों एक कॉलेज वाला है माफ करेंगे थोड़ा गलती होगी जल्दबाजी में देख नहीं पाया बहुत जवर्जस दोस्तों मैं चाहूंगा सिर्फ इसको ऐसे देख ही लें आप क्या truth sits upon the lips of dying men in which poem of Arnold does this line occur मैं तो ऐसे भी जानता पर दोस्तों मैं चाहूंगा देख ले मरते हुए आदमी हमेशा सच बोलते दोस्तों ऐसा बोलने का कि मरते हुए आदमी के होठों पर सच होता है ऐसा बोलने का यह अर्नल्ड की किस poem के लाइन है बड़ी famous है guys option देख लीजेगा rugby shuffle scholar gypsy दोस्तों हम जानते है option क्या है पर आई एक बार देख लेते हैं yes yes thayersis soharab and rushtam आई ऐसे है दो मैं चाहूंगा इस quotation को ही याद कर लें आप the right answer is soharab and rushtam let's go person number 97 the following lines in taken from guys यह बहुत ही बज़ेदार है दोस्तों उनकी poem आई तो मुझे याद आ गया दोस्तों the following lines are taken we mortals millions leave alone हम हजारो करोडों लोग जो नस्वर हैं अकेले ही रहते हैं यह line ने दोस्तों कहां से लिग गई है to marg right rugby's apple dog of each Shakespeare guys let's go so the right answer is yes to marg right दोस्तों ऐसा माना जाता है कि जो एक दोस्तों french actress थी उससे प्यार हो गया था किसको अरेंड साहब को और उसके सोच को देखने हर सोस का देखा करते थे दोस्तों कुछ बात जमी नहीं या जमी दोस्तों बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं मिल पाया critics को तो ऐसा माना जाता है दोस्तों उनकी ज़्यातर poems उसका नाम साहए दोस्तों marg right था या बदला हुआ नाम marg right था भगवान जाने और दोस्तों उनकी marg right series की दोस्तों poems काफी popular है दोस्तों romantic poetry के लूप में आए आए who congratulated Matthew Arnold as being the only living English man who had become a classic in his own lifetime दोस्तों किसने Matthew Arnold को यह कहके congratulate किया कि आप एक मात्र ऐसे Englishman हैं जो अपने जीते जी ही बहुत प्रसिद्ध हो गए है वह कौन था दोस्तों Thomas Carlyle, John Ruskin जोस्तों आपको बता दें आगे चलेंगे Benjamin Disraeli, A.C. Swinburne आए जोस्तों आपको थोड़ा बता दूँ यह critic का नाम था Benjamin Disraeli दोस्तों उन्होंने अर्नेट को क्या कहा था कि आप अपने जीते जी ही बहुत प्रसिद्ध व्यक्ति बन गए है दोस्तों आप से ने 99 The Oxford Movement is also known as guys यह बहुत ही बड़ा था दोस्तों Oxford Movement का एक और नाम था गए जापने सुना होगा सर ने, LM सर ने आपको पढ़ाया भी होगा Oxford Movement एक सुधार आंदोलन था दोस्तों यह इसका एक और नाम क्या था Tractean Movement Pre-Raphaelite Movement Classical Movement Romantic Movement आपको पता दोस्तों इसमें धर्म सुधार से जुड़े कही ट्रेक्ट लिखे गए लाइक फैंपलेट्स एंड आल देट पसें साव दोस्तों हुआ चीफ प्रोटगेनिस्ट आप Imagism in England दोस्तों Imagist poetry का प्रमुख कौन था दोस्तों इंग्लेंड में T. Hume, W. Butler Eats T. S. Elliot, Isra Pound गाईज तो आपने पढ़ा है मैंने से आपको बताया भी है दोस्तों इस इंग्लेंड में दोस्तों आप जानते हैं दोस्तों Imagist poetry से इध्यान से सुनेंगे दोस्तों आप सब जानते हैं यह तोड़ी कहानी देखते हैं दोस्तों T. S. Elliot और Isra Pound का जो background था वो American था मैंने आपको पढ़ाया हुआ है क्योंकि इंग्लेंड कुछ रहा है दोस्तों W Butler Eats Basically Ireland Dublin के थे दोस्तों तो आप आपके पास आइ दोस्तों एक बार देख लेते हैं अग्रेट क्रिटिक ग्रेट एसेश्ट नोन अज अलफ ओफ द प्लाव इस का इज कर रहा है एक दोस्तों महान निबंधकार दोस्तों हम सबने पढ़ा भी है उनका आपने हाई स्कूल में उनके निबंध पड़े दोस्तों जिनने अलफ आफ द प्लाव के निकनेम से जाना जाता था वो कौन थे जी के चैस्टेटन एजी गार्डिनर आए एंड डब्ली एच हड़िसन बेक्टरेंड रसल हां लेसको शुरू करते हैं आई तो दोस्तों थोड़ा पता दे कैसा लगा आज का है से संथ और दुस्तों ध्यान से सुनेंगे कल से दुस्तों मैं नहीं रहूंगा इविन बी आउट फ स्टेशन कल स्थ ऐलियेट बच गया है तो कल मैं सुबह देखीगा आठ वजे क्लास दोंगा दोस्तों लास्ट क्लास एलियेट ले लूँगा और दोस्तों हाँ इस सारे क्वेस्टन्स आप चिक कर लीजिए निप्पू बताए मुझे मॉडल पेपर सेक्शन में है ना निप्पू हाँ हाँ model paper section में है अच्छा और कहां ड़ लेंगे आपको इन नोर्स बहुत आसान इस देखेगा इस क्या है कि मैंने सारे उत्तर दोस्तो bold type में लगे हैं आपको bold option उत्तर वाले रहेंगे समझ लिजेगा तो मैं चाहूँगा कि आप उसको आराम से देख लिजेगा model papers का जो section है UPPGD का वहाँ भी पढ़ा हुआ है दोस्तो जो मेरे model paper का section है प्लस आरपी सर प्रेक्टिस में भी आपको मिलेगा है ने निपो ठीक है तो आप आराम से इसको पा सकते हैं TSL8 में भी questions से उसको पढ़ लिजेगा फिलाल मैं कल आओंगा दोस्तो TSL8 एक बार पढ़ा के जाओंगा तो मैंने इसको डलवा दिया आप लोग कल दोस्तो क्या था 15 अगस्त था हम लोग एक cricket match का आयोजन किया गया था दोस्तो चंदर इंस्टिट दोरा दोस्तो हम लोग की हालत खसता हो गई सब लोगों की खेल खेल के सब लोग बहुत पड़े थे दूस्तो बहुत कोशिस की परहिम्मत ही नहीं पड़ी और लाइव हो जाता तो मैंने आज इसलिए सो कोश्चन ले लिए दोस्तों 101 इंफेक्ट ले लिए हैं आज सबसे अधा क्वाश्चन लेए गाई बिल्कुल आए कि अ कि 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 तो इस आपके दोड़ा दोस्तों कमेंट ले ले रहा हूं कि अब कि अब इस कल सुबह दोस्तों बिलकुल थैंक्स सर्थ पीडिया कहा है पीडिया दोस्तों एप पे है यस मैंने दोस्तों पूरी क्लोश इस यस अलमसर क्लास लेंगे दोस्तों अलमसर क्लास कल मैं भी सुबाइब एक बार सुनेंगे कल से मैं आउट आफ स्टेशन रहूंगा तीन चार दिनों के लिए तो एंसर की आपको दीजाए हो सकता है अगले दिन दें साम को इस बाब पेपर है तो थोड़े जल्दबाजी नहीं करेंगे कोई कोई कोश्चन ना हो दोस्तों इधर उधर आई तो मतलब मैं अठारा को या दो सकता है अगर हम अठारा को एंसर की नहीं जारी कर पाते तो 19 को जारी करेंगे तो मैं दोस्तों बाइस को वापस या आरपी सर प्रेक्टिस वाले सेक्षन में भी पा सकते हैं आजाम से उसे डाउन्डोड कर लेजिए पर यह गाईस तो चलिए दोस्तों कल फिर मुलाकात होगी तिल देन आई से गुड़ बाई तो गाईस कीप और वाचिंश अंद्रेश तो गाईस थैंक्यो थैंक्स अल लौट गाई जारों कल दोस्तों फिर सुबह एक बार मिलूंगा फिर हम लोग बात करेंगे दोस्ते थैंक्स अलाट